हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru channel में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, एक ऐसा डाटा रिलीज हुआ है, ठीक है, जो बड़ी-बड़ी प्राइवेट बैंकों को, जिनका नाम है जैसे कि H D F C bank, ठीक है, आई सी आई सी आई बैंक जो दूसरे नंबर पे आती है, कोटक तीसरे नंबर पे आती है, एक्सिस आती है, फिर पब्लिक बैंक मतलब गवर्नमेंट बैंक, जैसे कि आप बोल लो कि एस बी आई सबसे बड़ा लेंडर है, ठीक है, पब्लिक बैंक में, गवर्नमेंट बैंक में, तो इनको है ना वो चुनौती दे सकता है, चुनौती दे सकता है या बहुत बड़ा कंपटीशन दे सकता है। एक ऐसा डाटा रिलीज हो रहा है जो मैं आपको पूरा डिटेल में दिखाने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले मार्केट को देखते हैं। तो मार्केट अभी ट्रेड कर रहा है अठारह हज़ार आठ सौ बयालीस पर, काफ़ी अच्छी तरीके से मार्केट ट्रेड कर रहा है। इसका हाई था दोस्तों आज का अठारह हज़ार आठ सौ सत्तासी का, और यही दोस्तों मार्केट का ऑल टाइम का हाई और बावन बिग का हाई बन चुका है। अब दोस्तों मार्केट इतना ऊपर आ चुका है और धीरे-धीरे करके अब दोस्तों पोर्टफोलियो भी रिकवर करने लगा है। तो सभी के लिए ये काफ़ी बढ़िया न्यूज़ देखने को मिल रही है। और मार्केट के रिलेटेड आगे क्या-क्या अपडेट आता है ये ज़रूर मैं आपको कवर करूंगा। तो इस वीडियो को फटाफट से आप लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। तो चलिए सबसे पहले उस डाटा जो रिलीज़ हो रहा है उसको देख लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं मनी कंट्रोल की साइट के ऊपर मैं आप लोगों को लाया हूँ और ये डाटा दोस्तों 29 नवंबर का है। बेसिकली आज 1 दिसंबर है तो कोई बड़ी बात नहीं है, ठीक है। Deposit of small finance bank मतलब जो छोटी बैंक है, ठीक है, जिनमें दोस्तों लास्ट ईयर के कंपैरिजन में जो डिपॉजिट है वो इंक्रीज हुआ है। मतलब जो छोटी बैंक है उन्होंने कस्टमर को अपनी तरफ ज़्यादा खींचा है। क्यों खींचा है दोस्तों वो आपको मैं नीचे बताने वाला हूँ। अब यहाँ पर भी वही बताया गया है, ठीक है, कि जो स्मॉल फाइनेंस बैंक है उन्होंने बहुत अच्छी तरीके से जो कस्टमर है वो इंक्रीज किए हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर के कंपैरिजन में। और जो इंडियन बैंक एसोसिएशन है जिसे हम आईबीए बोलते हैं, उन्होंने दोस्तों ये डाटा रिलीज़ किया है स्मॉल फाइनेंस बैंक का 2022 का। तो हमारे लिए ये बहुत बढ़िया बात है। तो एक एक करके सभी को देखते हैं। तो सबसे पहला नाम आता है दोस्तों स्मॉल फाइनेंस बैंक में सबसे बड़ी बैंक जिसका नाम है एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है। छोटी सी बैंक है दोस्तों जो अभी ग्रोइंग मोड में है, ठीक है, ग्रोइंग मोड में आप देखिए 2020 में इसमें जो डिपॉजिटरी थी वो छब्बीस हज़ार एक सौ चौंसठ करोड़ की थी, 2021 में लगभग छत्तीस हज़ार करोड़ की हो गई और 2022 जो लगभग ख़त्म होने में आ चुका है तो बावन हज़ार पाँच सौ पिचासी करोड़ की हो गई, ठीक है, बावन हज़ार पाँच सौ पिचासी करोड़ की। अब दोस्तों ये दिखाने का क्या मतलब है? ये दिखाने का ये मतलब है दोस्तों कि कंपनी की ग्रोथ या बैंक की ग्रोथ कितनी खतरनाक तरीके से हो रही। क्यों हो रही, क्यों हो रही है? देखिए अब इतना पैसा आया बैंक के पास, ठीक है, इतना पैसा बैंक के पास आया तो अब बैंक इसी पैसे को तो दोस्तों लोन के रूप में बांटेगी।
लोन के रूप में बांटेगी, ठीक है, इन्वेस्टमेंट करेगी कहीं पर इसी पैसे को, ठीक है, क्योंकि आपने तो दोस्तों मतलब डिपॉजिट कर दिया है। आपने क्यों डिपॉजिट किया है? क्योंकि ये जो बैंक है ये दूसरे बैंकों के कंपैरिजन में, मतलब जो बड़ी बैंक है, ठीक है, जो लार्ज के बैंक है, उनके कंपैरिजन में ज़्यादा इंटरेस्ट दे रही है। अब कस्टमर को क्या चाहिए? जहाँ पर ज़्यादा रिटर्न मिलेगा वो वहाँ पर जाएगा। आप stock market की भी बात कर लो, चाहे लोकल मार्केट की बात कर लो, कस्टमर को यही चाहिए, ठीक है, एक इन्वेस्टर को यही चाहिए कि मैं अगर कोई सी बैंक में डिपॉजिट कर रहा हूँ तो मुझे एक अच्छा मुनाफा होना चाहिए। कोई कोई बैंक छः परसेंट दे रही है, हो सकता है A U small finance bank आठ परसेंट दे रही हो, ठीक है, डिपॉजिट पे रिटर्न, तो उसको बेहतर लगा, वो आया यहाँ पर पैसा डिपॉजिट किया, बैंक के पास पैसा आ गया। तो बैंक अब दोस्तों पैसा बनाती तो नहीं है, उसके पास आप ही लोगों से पैसा आता है, ठीक है, तो वो इसी पैसे को क्या करती है, मार्केट में दोस्तों बांटती है लगभग दस परसेंट के ब्याज पे, ठीक है, मतलब आपको लोन दे रही है दस परसेंट पे, तो जो बीच का गैप है वो उसकी कमाई हो गई, किसकी, बैंक की। आपको आपका आठ परसेंट मिल जाएगा, ठीक है, कस्टमर से दस परसेंट ले लेगा, जो दो परसेंट मिलेगा वो बैंक की कमाई हो जाएगी, ठीक है। इसमें से कुछ पैसा इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ठीक है, बॉन्ड के रूप में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, stock market में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा या कहीं प्रॉपर्टी में इन्वेस्टमेंट किया जाएगा, ठीक है, फिर वहाँ से भी पैसा बनेगा। तो ये चीज़ देख के दोस्तों ऐसा पता लगता है कि ये जो बैंक है अब एक अच्छी तरीके से चल पड़ी है। अब यही बैंक नहीं है, और भी है, ठीक है। ये देखिए दूसरी बैंक का नाम आप यहाँ पर देख सकते हैं क्या है, ये E S F small finance bank, जिसने दोस्तों 2022 में बारह हज़ार आठ सौ पचासी करोड़ रुपए का डिपॉजिट किया है, ठीक है। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक की अगर मैं बात करता हूं, उसने 2022 में अठारह हज़ार दो सौ उनतीस करोड़ का दिया है, किया है डिपॉजिट। एक उसका स्मॉल फाइनेंस बैंक है, ठीक है, उसने लगभग 2022 में 10,000 करोड़ का डिपॉजिटरी किया है। 2020 में उसका कितना था, 2021 में आप देख सकते हैं। उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक का आप देख सकते हैं 2020 में कितना था, 2021 में कितना था। उसके साथ ही ये जो सबसे फर्स्ट बैंक है उसका 2020 में कितना था, 2021 में कितना था। मतलब काफ़ी अच्छी तरीके से दोस्तों ये बैंक क्या कर रही है, अब मार्केट में ग्रो कर रही है, ठीक है। क्योंकि दोस्तों आप देख ही रहे होंगे कि अब ये कंपनियाँ एफडी का रिटर्न भी बढ़ा रही है, डिपॉजिटरी का रिटर्न भी बढ़ा रही है, तो इन बैंकों की जो कंडीशन है दोस्तों वो बहुत अच्छी तरीके से सुधरते देखने को मिल रही है। मतलब दोस्तों सीधा-सीधा ये है बोलने का मतलब कि A U small finance bank, जो नीचे मैंने बैंक बताई ना, आप इनको छोड़ दीजिए, ये थोड़ा रिस्की बैंक है, ठीक है, इनको आप छोड़ दीजिए, ये थोड़े रिस्की है, लेकिन ये बैंक थोड़ा कॉन्फिडेंस देने लायक और थोड़ा भरोसा करने लायक है, ठीक है, कि हम इसमें एक अच्छा खासा इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ठीक है। क्यों कर सकते हैं, अब इसका आज का परफॉर्मेंस देखते हैं, फिर फंडामेंटल कंडीशन देखते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक का आज का परफॉर्मेंस। इसी न्यूज़ के चलते स्टॉक एक परसेंट की तेजी हमें दिखा रहा है, छः सौ छियालीस रुपये पर ट्रेड कर रहा है। प्रीवियस क्लोज था छः सौ उनचालीस रुपये तीस पैसे, ओपन होता है छः सौ बयालीस, हाई लगाता है छः सौ अड़तालीस रुपये सत्तर पैसे और लो लगाता है छः सौ उनचालीस रुपये तीस पैसे। ठीक है, तिरतालीस हज़ार करोड़ का ये बैंक बन चुका है। बत्तीस के आसपास दोस्तों पीई अर्निंग रेशियो है और डिविडेंड यील्ड भी काफ़ी बढ़िया है। बावन बिक का हाई देखिए, बावन बिक का लो देखिए। ओवरऑल का परफॉर्मेंस अगर मैं इसका दिखाता हूँ तो ये बैंक मार्केट में 2017 में आई है। देखिए काफ़ी ऊपर तक गई, फिर बहुत नीचे तक भी आई। ठीक है, ये मतलब इस टाइप की रिस्की कंपनी है क्योंकि नाम में ही स्मॉल है तो ठीक है, लेकिन ये कंपनी एक मिड कैप कैटेगरी की है क्योंकि बहुत बड़ा मार्केट कैप लेके बैठी है और पाँच सौ रुपये की रेंज में अभी बहुत दिनों से ट्रेड कर रही है। मतलब दोस्तों ऐसी न्यूज़ अगर कंटिन्यूसली चलती रही, कंपनी का जो ग्रोइंग मोड है ऐसे ही होते रहा, तो डेफिनेटली दोस्तों एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक जो है वो पूरे बाजार को हिला सकती है और बड़ी-बड़ी बैंकों को कंपटीशन भी दे सकती है। अब चलो इसका फंडामेंटल कंडीशन भी देखते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक, ठीक है, अब बैंक है तो सभी प्रकार का दोस्तों ये काम करती है। अब यहाँ पर देखिए चौंतीस दशमलव तीन का इसका पीई अर्निंग रेशियो है। रिटर्न ऑन एम्प्लॉय देखिए सात दशमलव उन्नीस परसेंट, रिटर्न ऑन इक्विटी सोलह दशमलव छः परसेंट, फेस वैल्यू दस रुपये का है। ठीक है, और अभी ये जो है ये पचास दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर, दो सौ दिन के मूविंग एवरेज के ऊपर ट्रेड कर रही है। उसके साथ ही अगर मैं बात करता हूँ, देखिए ये सब बैंकों को कंपैरिजन किया जा रहा है, तो एयू स्मॉल फाइनेंस बैंक है ना जो, वो दोस्तों लगभग सातवें नंबर पे है। ठीक है, सातवें नंबर पे। और उसके साथ ही अगर मैं आपको बताना चाहूँ इसका क्वार्टरली परफॉर्मेंस, इसने दोस्तों लगभग 2000 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट किया था सितंबर क्यू में, अभी तक का सबसे ज़्यादा। ठीक है, उसके साथ ही अगर मैं बात करता हूँ नेट इनकम की, तो नेट इनकम रही थी दोस्तों कंपनी की 343 करोड़ की, जो क्यू ऑन क्यू बेसिस पे भी बढ़ी, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी बढ़ी, जो हमारे लिए बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। उसके साथ ही दोस्तों सालाना तौर का अगर रेवेन्यू देखें तो 2013 में पूरे साल भर में कंपनी ने 438 करोड़ का रेवेन्यू निकाला, आज वही रेवेन्यू दोस्तों 6000 करोड़ पे आ गया। ठीक है, 6000 करोड़ पे। अब आप देख सकते हैं 9-10 साल के अंदर अंदर कंपनी का जो बिजनेस है सीधा सीधा 10 गुना बढ़ गया। ठीक है, अब नेट प्रॉफिट की मैं बात करता हूँ। नेट प्रॉफिट मात्र 50 करोड़ का था, ठीक है, 2013 में, लेकिन अब 1130 करोड़ पे आ चुका है। कहाँ पर? 1130 करोड़ पे। तो हमारे लिए ये बहुत बढ़िया बात है। परसेंटेज वाइज देखिए, सेल्स ग्रोथ जो है वो 31% की तेज़ी से हो रही है, प्रॉफिट ग्रोथ जो है वो 11% की तेज़ी से हो रही है। अब इसी के साथ साथ इस कंपनी का शेयर होल्डिंग पैटर्न भी देखते हैं। तो देखिए प्रमोटर्स ने स्टेक कम किया तो यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर ने खरीद लिया, डोमेस्टिक ने खरीद लिया। सितंबर क्योंकि मैं बात कर रहा हूँ, और पब्लिक के पास बहुत कम बचा है। हल्का पतला स्टेक नहीं उठाया है एफ I और डी I ने, बहुत बहुत उठाया है।
इसीलिए तो दोस्तों उठाया है, क्योंकि इनकी जो ग्रोथ है वो बहुत खतरनाक तरीके से हो रही है। तो ज़रूर दोस्तों हमें भी इस बैंक के ऊपर दूसरी बैंकों के कंपैरिजन में फोकस रखना चाहिए, क्योंकि जो न्यूज़ निकल के आ रहा है वो बहुत बढ़िया आ रहा है, एकदम पॉजिटिविटी के साथ आ रहा है और इन कंपनियों का, इन बैंकों का हमें फ्यूचर दिखा रहा है, ठीक है। तो ज़रूर दोस्तों A U small finance bank को अपने पोर्टफोलियो में जगह दीजिए, लेकिन छोटी क्वांटिटी के साथ दीजिए, पूरा पैसा इसमें मत डालिए। 10 20 50 क्वांटिटी खरीदिए, आगे मोमेंटम बढ़ेगा फिर और ऐड करेंगे, ऐसा धीरे धीरे करके हम ऐड डाउन करते चलेंगे, ठीक है। तो ये था आप लोगों के लिए एक धमाकेदार अपडेट। तो इस वीडियो को फटाफट से लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, क्योंकि और भी इसी प्रकार के बेहतरीन वीडियो मैं आप लोगों तक लाने वाला हूँ। तो थैंक यू दोस्तों।